नाचना किसे पसंद नहीं होता? इंसान चाहे कुछ भी कहे, मगर कभी ना कभी वह नाचता जरूर है। स्टेज पर ना सही, पर मन ही मन वह खुद को खुश करने के लिए ऐसा जरूर करता। लेकिन क्या हो अगर नाचते नाचते किसी का मौत से सामना हो जाए? कोई इंसान क्या इतना भी नाच सकता है कि उसकी सांसें तक थम जाएं? हमारी दुनिया ने ऐसा भी दौर देखा है जब नाचना एक अभिशाप बन गया था। और यह एक किसी समुदाय या इंसान की बात नहीं, बल्कि पूरे के पूरे शहर के साथ यही हालात थे। तो आखिर क्या था पूरा मामला, जानने के लिए हमारे साथ अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार, मैं हूं श्रेया आर्या और आप देख रहे हैं Media Reports. अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन का बटन जरूर दबा दें। दरअसल यह बात थोड़ी सी पुरानी है। सोलहवीं शताब्दी में नाचना लोगों को मौत से रूबरू करवा रहा था। कहा जाता है कि उस दौरान यूरोप में रहने वाली एक साधारण सी औरत नाचते नाचते अपने घर से बाहर निकली। पहले तो लोगों को लगा कि शायद कोई खुशी की बात होगी, इसीलिए वह औरत नाच रही है। लेकिन जब उस औरत का नाचना नहीं रुका तो लोगों ने यह अंदाजा लगाया कि या तो वह नशे में है या फिर पागल हो गई है। यहाँ पर जिस महिला के बारे में बात की जा रही है उसका नाम फ्राउ ट्रॉफी था। जिन लोगों ने भी फ्राउ को नाचते हुए देखा उन्होंने बताया कि आसपास कोई भी संगीत नहीं बज रहा था, पर वह नाचे जा रही थी। देखते ही देखते लोगों का एक हुजूम जमा हो गया और एक एक करके पड़ोसी भी अपने घर से बाहर आकर नाचने लगे। वे सभी उस महिला के साथ बेसुध होकर नाच रहे थे और गौर करने वाली बात यह थी कि उनमें से किसी के चेहरे पर भी ना तो कोई खुशी का भाव था ना ही गम का। सभी की आंखें बंद थीं और वे बस नाचने में मग्न थे। कोई भी यह नहीं समझ पा रहा था कि आखिर माजरा क्या है। कुछ लोगों ने इसे तंत्र साधना का काम बताया तो कुछों ने मनोवैज्ञानिक तर्क दिए। हालांकि वेंडरबिल्ट मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर टिमोथी जोन्स ने इसके बारे में बताया कि फ्रांस में सोलहवीं शताब्दी के दौरान अचानक से मौसम में परिवर्तन देखे जा रहे थे। कई बार वहां तेज गर्मी पड़ती तो कई बार बारिश के साथ ओले भी पड़ते थे और मौसम का यही प्रकोप वहां की जमीन को बंजर बनाता जा रहा था। साथ ही यह वही दौर था जब लोगों में कई तरह की बीमारियां भी फैल रही थीं, इसीलिए इस dancing प्लेग की घटनाएं सात गुना तक बढ़ गई थीं। तो देखा आपने आखिर किस तरह से मानसिक समस्या एक इंसान के लिए मौत का कारण बन सकती है। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ। प्रणाम।